नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बिहारी न्यूज में मैं रित्म सेन भारती आज हम बात करेंगे इंटर परिक्षा के बारे में यहार बोर्ड एक फरवरी से इंटर की परिक्षा काई वजन करने जा रही है इंटर्मेडियर्ट की बारसिक परिक्षा 14 फरवरी तक चलने वाली है इस परिक्षा के लिए बोर्ड निलगभग सभी तैयारियां पूरी कर ली है बतातें कि परिक्षा को लेकर बोर्ड ने पहले खूब सकती दिखाई लेकिन बाद के समय में बोर्ड ने रुक नरम करते हुए कई सक्तियों में धील देती है बतातें कि बिहार सरकार कदा चार मुक्त परिक्षा की बाद करती रही है ऐसे में बोर्ड की तरफ से जो कड़ाई की गई थी इसी का नतीज़ा था लेकिन बाद में बोर्ड ने इसमें धील दे दी इसके बाद छात्रों और अविवावकों को राहत की सांस ली है उजादें के बिहार में इंटर की परिक्षा करोना काल और ठंड की बीच में आयोजित की जा रही है परते समें इसमें करोना के साथ साथ मौसम का मिजाज पूरी तरह से बदला हुआ है ऐसे में बोर्ड की तरफ से यह कहा गया था कि छात्र जूता मोजा पहन कर परिक्षा नहीं दे सकते हैं लेकिन बाद में बोर्ड के अधिकारियों का दिल पिखल गया इसके बाद ही बोर्ड ने एक और बड़ा फैस्टा लिया जिसमें उन्होंना कहा है कि अब परिक्षार्थी को घवराने की जरूरत नहीं है जिनका एडमिट कार्ड में कुछ गरवड़ी हो गया है या वे परिक्षा हौल में लाना भूल गया है या फिर जिनके परवेक्स पत्र में फोटो में गरवड़ी है तो उन्हें घवराने की जरूरत नहीं है उन्हें परिक्षा में बैठने करमती दे दी जाएगी यदि किसी परिष्षार्थी का Admit Card गुम हो गया है या फिर भूल गया है या फिर घर में ही चूट गया है तो ऐसी थिती में उपरस्थित प्रपत्र में अस्टेंड फोटो से उन्हें पहचान करके रॉल सीट में अस्थापित कर परिच्छा में बैटने किनमती दे दी जाएगी इसके साथ साथ ही अभी कहा गया है कि जीन छात्रों के एड्मिन कार्ड के फोटो में अगर गरवड़ी है या फिर किसी अन्ने की तस्वीर छपी हुई है तो छात्रों को भाचान पत्र के साथ परिच्छा खेंदर पर पहुचना होगा छात्र अधार कार्ड, पैन कार्ड, भोटर आईडी, पासपोर्ट, ड्राइव लाइसेंस अथ्वा फोटो यूट, बैंक का पासबुक लेकर परिच्छा खेंदर पर आएं इसके साथ साथ पहचान पत्र के साथ परिच्छा खेंदर पर जमा करना होगा एक तो जूता मोजा पहन कर जाने की बात कही गई दूसरी जो सबसे अहम बात कही गई उसमें एडमिर कार्ड अगर आपका घर छुट जाता है या फिर गूम हो जाता है या फिर उसकी तस्वीर में किसी तरह की गड़वड़ी सामने आती है तब जो है आप इसके बावजूद भी आप इंटर की परिक्षा में बैठ सकते हैं उसके लिए कुछ जरूरी काफजात की जरूरत होकी जो कि हमने आपको इस वीडियो में बताया है इन सब चीजों को लेकर इंटरमेडियर की परिक्षा में आप जा सकते हैं परिक्षा नहीं देगा ऐसी कोई समस्या सामने नहीं आएगी बिहार और बिहार से जुड़े और भी ऐसे इंग खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियों उसके साथ मुझे जय जाज़ाद धन्यबाद